Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका Rajasthan PTET का एग्ज़ाम होने वाला है 9 जून 2024 को, उसी के जनरल हिंदी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, Rajasthan PTET की एग्ज़ाम डेट घोषित कर दी गई है। 9 जून 2024 को एग्ज़ाम आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 3 दिन शेष हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए जनरल हिंदी के कुल 50 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। अगर आप लोगों ने इन 50 क्वेश्चंस में 45 क्वेश्चंस के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा जनरल हिंदी की जो आप लोगों की तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने का। 2 से 3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, अमरस किसका पर्यायवाची शब्द है? प्रेम, बी है दया, सी है संतोष, डी है क्रोध। बताइए क्या आंसर होगा, अमरस किसका पर्यायवाची शब्द है? देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अमरस जो है ना, ये क्रोध का पर्यायवाची शब्द है। किसका है? क्रोध का पर्यायवाची शब्द। अमरस के और भी पर्यायवाची शब्द होते हैं, कौन-कौन से होते हैं? जैसे कि शेष, कोप, गुस्सा, आक्रोश, कोह, प्रतिघात। ये सभी शब्द ये अमरस के पर्यायवाची शब्द होते हैं। अगर मान लीजिए ऑप्शंस में शेष दिया जाए, कोप दिया जाए, गुस्सा दिया जाए, आक्रोश दिया जाए, कोह दिया जाए या प्रतिघात दिया जाए, इनमें से अगर आपके ऑप्शन में कुछ भी हो तो आप इनमें से सभी में टिक कर सकते हैं, किसी एक में भी, क्योंकि गुस्सा, गुस्सा भी होता है अमरस का पर्यायवाची शब्द और क्रोध भी होता है। तो गुस्सा और क्रोध दोनों एक ही चीज होती है, ये अभी आपको ध्यान में रखना है। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मदन शलाका किसका पर्यायवाची शब्द है? कौवा, चिड़िया, कोयल, कबूतर। जल्दी से आंसर दे सभी बच्चे, मदन शलाका किसका पर्यायवाची शब्द है? देखिए मदन शलाका जो है ना, ये कोयल का पर्यायवाची शब्द है। तो सी ऑप्शंस जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसको क्या कहते हैं? इंद्रजय, इंदु, जितेंद्रिय, इंद्रजीत। जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, इंद्र पर विजय किसने प्राप्त की थी? मेघनाथ ने। मेघनाथ को किस नाम से जाना जाता है? मेघनाथ को इंद्रजीत के नाम से जाना जाता है। आप लोगों ने काफी बार पढ़ा होगा, अक्सर पेपर में पूछ लिया जाता है कि मेघनाथ में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी। तो मैंने आपको क्या बताया था कि जब किसी वाक्य में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या भगवान के नाम आ जाए वहां पर होता है आपका बहुप्रिय समास। तो मेघनाथ ने इंद्र को जीता था इसलिए उसको इंद्रजीत कहा जाता था, तो उसमें इंद्रजीत हो जाएगा, तो ये प्रसिद्ध व्यक्ति है तो उसमें बहुप्रिय समास हो जाएगा। लेकिन इसमें पूछा क्या जा रहा है कि जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसको क्या कहते हैं? तो जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसको कहते हैं इंद्रजीत। तो डी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पहचानने का मैं, मैंने आप लोगों को तरीका भी बता दिया है कि कैसे आप पहचान सकते हैं। अगर आप नियम याद करेंगे, परिभाषा याद करेंगे तो कभी भी नहीं कर पाएंगे आप लोग। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, घटनाओं का कालक्रम से किया गया वर्णन क्या कहलाता है? सारे के सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, हो सके पूरा टेस्ट लगाएगा। और इसके बाद मैं आप लोगों को बीएसटीसी की तैयारी करवाऊंगा, खासकर हिंदी की। आप लोगों को पता है कि बीएसटीसी के एग्जाम में हिंदी से 30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। घटनाओं का कालक्रम से किया गया वर्णन क्या कहलाता है? 9 तारीख के बाद से मैं आप लोगों को हिंदी की तैयारी कराना स्टार्ट कर दूंगा। देखिए, घटनाओं का कालक्रम से किया गया वर्णन कहलाता है इतिवृत्त। ऑप्शन नंबर ए जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, क्वेश्चन सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। जो भी क्वेश्चन मैं ला रहा हूँ आप लोगों के लिए बिल्कुल परीक्षा के लेवल के क्वेश्चन ला रहा हूँ, तो आप लोग टेस्ट को पूरा लगाइए और क्वेश्चंस को समझने की कोशिश कीजिए कि क्वेश्चंस में पूछा क्या जा रहा है, उसके बाद आंसर दीजिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिए कितना यूनिक क्वेश्चन है। अपकार का विलोम शब्द क्या होता है? अनिष्ट, विनिष्ट, उपकार, परोपकार। बताइए क्या आंसर होगा? अपकार का विलोम शब्द होता है उपकार। अब बात करेंगे अनिष्ट की। अनिष्ट का विलोम शब्द क्या होता है? अनिष्ट का विलोम शब्द होता है, अनिष्ट का विलोम शब्द क्या होता है? अनिष्ट का विलोम शब्द होता है इष्ट होता है। क्या होता है? इष्ट होता है। अच्छा, विनिष्ट का विलोम शब्द क्या होता है? विनिष्ट का, विनिष्ट का विलोम शब्द होता है साधारण या सामान्य। ठीक है, क्या होता है? साधारण या सामान्य। परोपकार का विलोम शब्द क्या होता है? परोपकार, परोपकार का विलोम शब्द होता है अपकार। ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अभियुक्त का विलोम शब्द क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। अभियुक्त का विलोम शब्द क्या होता है? अभियुक्त का विलोम शब्द होता है गाइस निरपराध। क्या होता है? निरपराध। तो ए ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्या होगा? निरपराध।
मान लीजिए अगर पेपर में पूछा जाए कि भोगी का विलोम शब्द क्या होता है, तो भोगी का विलोम शब्द होता है योगी, और योगी का विलोम शब्द क्या होता है? भोगी होता है। ठीक है, अभियोगी का विलोम शब्द क्या होता है? अभियोगी का विलोम शब्द होता है अभियुक्त। क्या होता है? अभियुक्त। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। अभिभावक में कौन से उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि शुरुआत का जो शब्द होता है वो उपसर्ग होता है और लास्ट वाला जो शब्द होता है वो आपका प्रत्यय होता है। अब पूछा क्या जा रहा है कि अभिभावक में कौन सा उपसर्ग होगा, बताइए क्या आंसर होगा? अभिभावक में कौन सा उपसर्ग होगा? अभिभावक में हो जाएगा अभि, यानी शुरुआत का शब्द, यानी सी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन, अध्ययन में उपसर्ग बताइए। स्टार्टिंग का शब्द कौन सा है? अध्ययन, अधि, अधिधन, अधि, तो अध्ययन में प्रयुक्त उपसर्ग क्या होगा? अधि हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या होता है भाई? उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए जब आप इसे तोड़ेंगे, जब आप इसकी संधि करेंगे तो इसकी संधि हो जाती है उत धन ज्वल। और अगर पेपर में पूछा जाए कि उज्ज्वल में प्रयुक्त संधि क्या होगी, तो आपको, आपको जानना आवश्यक है कि उज्ज्वल में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? व्यंजन संधि हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि हलंत देख रहे हैं आप लोग, इस हलंत को देखकर आप पहचान सकते हैं कि इसमें व्यंजन संधि हो जाएगी। तो डी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार स्वरों के कितने भेद किए गए हैं? दो, तीन, पांच या सात? बताइए क्या आंसर होगा। उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार स्वरों के कितने भेद किए गए हैं? कुल तीन भेद किए गए हैं। तो बी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा, शुद्ध वर्तनी है। तो देखिए यहां पर आपको शुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है। ज्योत्सना की शुद्ध वर्तनी क्या होगी, बताइए क्या आंसर होगा? ज्योत्सना, ज्योत्सना कैसे लिखा जाता है? देखिए ज्योत्सना अगर आप लोग लिखेंगे ना, ज्योत्सना को लिखने का जो तरीका है ना वो ये रहा। ज्योत्सना ऐसे लिखा जाता है। इस क्वेश्चन पर आप लोग फाइव स्टार लगा लीजिए, पेपर में आने वाला क्वेश्चन। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग, क्योंकि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। मैंने कल आप लोगों को एक हज़ार लाइक का टारगेट दिया था, वो टारगेट अभी तक पूरा नहीं हुआ है। तो टारगेट को पूरा कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के ही भरोसे हूँ, मैं किसी और के भरो-, भरोसे नहीं हूँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। अगर मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है गाइस कि वीडियो को लाइक कीजिए। तो हाथ जोड़कर सबसे निवेदन है सब बच्चों से कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए। आप लोग अगर शेयर नहीं कर सकते तो लाइक तो कर दीजिए गाइस, तो लाइक कर दीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पंचवटी किस कवि की रचना है? मैथिली शरण गुप्त, रामधारी सिंह दिनकर, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। देखिए पंचवटी जो है ना ये मैथिली शरण गुप्त की रचना है, तो ए ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, काली आंधी किस रचनाकार की कृति है? धर्मवीर भारती, राजेंद्र यादव, भगवती चरण वर्मा, कमलेश्वर। काली आंधी, देखिए काली आंधी जो है ना ये कमलेश्वर की रचना है। किसकी रचना है? कमलेश्वर। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, काली आंधी की पृष्ठभूमि में कौन सी घटना है? भारत चीन युद्ध, भारत विभाजन, गुजरात नरसंहार, आपातकाल। काली आंधी की पृष्ठभूमि में आपातकाल की घटना है, तो डी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, आठ आठ आंसू बहाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? विचलित होना, बुरी तरह पछताना, संकट आना, विनाश होना। आठ आठ आंसू बहाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। आठ आठ आंसू बहाना यानी कि बुरी तरह पछताना, तो बी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगर मान लीजिए ऑप्शंस में दिया जाए बहुत अधिक रोना, तो आप उस पर भी टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से कौन मात्रिक छंद नहीं है? चौपाई, रोला, हरिगीतिका, सवैया। निम्न में कौन मात्रिक छंद नहीं है यह आपको बताना है। जो बच्चे डी ऑप्शंस की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। देखिए सवैया जो है ना ये मात्रिक छंद नहीं है। अगर हम सवैया की बात करें तो सवैया एक वार्णिक छंद है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। 67 क्वेश्चंस, निम्न में से कौन वार्णिक छंद नहीं है? कवित, मालिनी, मंदक्रांता, कुंडलियां। निम्न में से कौन वार्णिक छंद नहीं है यह आपको बताना है। जो विद्यार्थी डी ऑप्शंस की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। कुंडली आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्न में से कौन अर्थ अलंकार नहीं है? उपमा, रूपक, यमक, उत्प्रेक्षा।
निम्न में से कौन अर्थालंकार नहीं है? तो यमक जो है ना, ये अर्थालंकार नहीं है, तो सी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन, आचार्य आचार्य भरत के अनुसार स्थायी भावों की संख्या कितनी है? आठ, नौ, तैंतीस या उनचास? आचार्य भरत के अनुसार स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी है? देखिए मेरे हिसाब से तो दस होना चाहिए, वैसे तो ऑप्शन ने दस तो दिया नहीं है, नौ दिया है, तो वैसे तो ऑप्शंस के हिसाब से नौ होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से नौ, मेरे हिसाब से दस होना चाहिए। तो बी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, कोणार्क और पहला राजा ये किसकी प्रसिद्ध कृति है? अमृतलाल नागर, जगदीश चंद्र माथुर, मोहन राकेश, हबीब तनवीर। बताइए क्या आंसर होगा? Jagdish Chandra Mathur, option number V जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर। तो जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी बच्चे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें ज़्यादा से ज़्यादा। रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जांच कर तू शीश दे देकर जवानी। इन पंक्तियों में कौन सा रस सर्जित हुआ है? वीर रस, भीतर रस, रौद्र रस या श्रृंगार रस? बताइए क्या आंसर होगा। इसमें हुआ है वीर रस का। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि बोल क्या रहा है कि रक्त है या है नसों में क्षुद्र पानी, जांच कर तू शीश दे देकर जवानी। तो पढ़ने से ही पता चल रहा है कि इसमें वीर रस का प्रयोग हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, क्या बोल रहा है? प्रकाश के सामने अंधेरा टिक ना सका, यह किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य या उपवाक्य? प्रकाश के सामने अंधेरा टिक ना, यानी प्रकाश आया अंधेरा टिक ना सका, तो बहुत ही सरल से अंधेरा भाग गया, इसलिए यहां पर हो जाएगा सरल वाक्य। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा सही बच्चे, कौन सा शब्द शुद्ध है? यहां पर आपको शुद्ध शब्द की पहचान करनी है। पुनर्जागरण कैसे लिखा जाता है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। कौन सा शब्द शुद्ध है? तो यहां पर आपको शुद्ध शब्द की पहचान करनी है। तो डी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं पुनर्जागरण, देखिए पुनर्जागरण को लिखने का जो तरीका है ना वो ये रहा, पुनर्जागरण ऐसे लिखा जाता है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि नाक का बाल होना किस मुहावरे का अर्थ है? परेशान करना, घृणा करना, अधिक प्यारा होना, प्रतिष्ठा देना। नाक का बाल होना किस मुहावरे का अर्थ है ये आपको बताना है।
नाक का बाल होना यानी कि अधिक प्यारा होना, सी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अधिक प्रिय होना अगर ऑप्शंस में दिया जाए तो आप इस पर भी टिक कर सकते हैं, अधिक प्रिय होना। सो गाइस 75 क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द परि उपसर्ग से निर्मित है? पराक्रम, प्रकाश, परिवर्तन, पराभव। परि उपसर्ग से निर्मित शब्द क्या होगा? स्टार्टिंग का शब्द देखिए फिर आंसर दीजिए, बताइए। यहां परि की बात हो रही है, देखिए पराक्रम में तो होगा नहीं, प्रकाश में भी नहीं होगा, पराभव भी नहीं, लेकिन परिवर्तन में परि उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। देखिए स्टार्टिंग का शब्द परि स्टार्टिंग में है, देखिए आंखों से देखिए आप लोग, परि है इसमें, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, आकाश से संबंधित के लिए एक शब्द क्या होता है? आकाशीय, पार्थिव, सामुद्रिक, सौर। आकाश से संबंधित के लिए एक शब्द क्या होगा? आकाश से संबंधित के लिए एक शब्द होता है आकाशीय, यानी कि ए ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किस शब्द में गुण संधि नहीं है? किस शब्द में गुण संधि नहीं है ये आपको बताना है। विद्यार्थी में गुण संधि नहीं है। जब आप विद्यार्थी की संधि विच्छेद करेंगे तो इसकी संधि होती है विद्या धन अर्थी, विद्या धन अर्थी, इसकी संधि हो जाएगी, ठीक है। इसको, इसके बाद इसको तो मान लिया जाएगा बड़ा आ और इसको मान लिया जाएगा छोटा आ, तो बड़ा आ प्लस छोटा आ क्या बना जाके, बड़ा आ प्लस छोटा आ बना जाके बड़ा आ। जब इस नियम को आपने प्रयोग किया तो विद्यार्थी में कौन संधि हो जाएगी? विद्यार्थी में हो जाएगी दीर्घ संधि। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। छोटी-छोटी जो बातें हैं इन्हें आप अच्छे से देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या है? इला निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची शब्द है? सागर, आकाश, पृथ्वी, गंगा। इला निम्नलिखित में से किसका पर्यायवाची शब्द है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। इला जो है ना ये पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द है, तो सी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों का भेद निम्न में से कौन नहीं है? तत्सम, तद्भव, देशज, योग रूढ़।
जो अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, योग ऋण। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, रोगग्रस्त शब्द में प्रयुक्त समास है। रोग से ग्रस्त, मैंने आपको क्या बताया था और कई बार बताया है, रोग से ग्रस्त, कर्ता ने कर्म को करण से, कर्ता ने कर्म को करण से, करण के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से। ये आप लोगों ने बचपन में काफी बार पढ़ा होगा, शायद ना पढ़ा हो, हमको भी कुछ कुछ याद है और कुछ कुछ नहीं याद है। शायद आपको याद हो कि कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबोधन है अरे ओ अधिकरण में पर, यह आपने बचपन में काफी बार पढ़ा होगा, शायद आपको याद हो, अगर अगर याद ना हो तो इसे आप याद कर लीजिए, सीधी सी बात है। अगर आपने याद कर लिया तो ऐसे क्वेश्चन आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। तो रोग से ग्रस्त, तो यहां पर कौन सा समास होगा? करण तत्पुरुष समास होगा, क्योंकि करण, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, करण से के द्वारा, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो यहां पर देखिए आपको स्त्रीलिंग शब्द की पहचान करनी है। पानी, आग, घी, मोती। देखिए इसमें जो आग है ना, ये स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा, तो बी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उमा, उमा नौकर से दूध मंगवाती है, वाक्य में कौन सी क्रिया है? प्रेरणार्थक, सहायक, अकर्मक या सकर्मक? उमा नौकर से दूध मंगवाती है, क्योंकि जो नौकर है वो उमा का नौकर है, इसीलिए नौकर ने बहुत ही आसानी से काम कर दिया। तो यहां पर कौन सी क्रिया हो जाएगी? सहायक क्रिया हो जाएगी, तो बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन, तुलनात्मक विशेषण की हिंदी में कितनी अवस्थाएं होती हैं? दो, तीन, चार या केवल एक? तुलनात्मक विशेषण की हिंदी में कितनी अवस्थाएं होती हैं? कुल तीन अवस्थाएं होती हैं। ऑप्शन नंबर वी जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 84 क्वेश्चन क्या है, निम्न में से किस संज्ञा की गणना नहीं की जा सकती? समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। निम्न से किस संज्ञा की गणना नहीं की जा सकती? भाववाचक, क्योंकि भाववाचक संज्ञा की जो गणना है वो संज्ञा की गणना से नहीं की जा सकती। क्योंकि आपने किसी लड़की को देखा तो आपके मन में भाव आया कि ये लड़की कितनी सुंदर है, आपने मिठाई देखी, काश मैं ये मिठाई खा सकता, आपके पास पैसे भी नहीं है, तो भाववाचक संज्ञा की जो गणना है ये संज्ञा से नहीं की जा सकती। तो डी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको समझाने की पूरी की पूरी कोशिश की है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है कि प्रयत्न के आधार पर रा व्यंजन की किस कोटि में आता है? प्रकंपित, संघर्षी, स्पर्श, अर्धस्वर।
प्रयत्न के आधार पर रा व्यंजन की किस कोटि में आता है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं, प्रकंपित। और मान लीजिए अगर ऑप्शंस में लुंठित दिया जाए, लुंठित, लुंठित कैसे लिखा जाता है? मान लीजिए ऑप्शन में लुंठित दिया जाए तो आप इस पर भी टिक कर सकते हैं, क्योंकि प्रयत्न के आधार पर रा व्यंजन की कोटि में लुंठित भी नहीं आता है, वो लुंठित आता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। सो गाइस अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से तमिल भाषा की लिपि कौन सी है? देवनागरी, रोमन, द्रविड़ या नास्तिलिक? निम्नलिखित में से तमिल भाषा की लिपि कौन सी है, यह आपको बताना है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए तमिल भाषा की लिपि कौन सी है? द्रविड़ जो है ना, ये तमिल भाषा की लिपि है। सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? जल्दी से आंसर दीजिए सही बच्चे। कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। सवर्ण सोना ये सुमेलित नहीं है, क्योंकि स्वर्ण सोना इसमें अगर आधा सा होता, स्वर्ण होता ऐसे, तो वो सुमेलित हो जाता, क्योंकि इसमें स्वर्ण दिया है, स्वर्ण दिया, पूरा सा दिया, इसलिए ये सुमेलित नहीं है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सही सुमेलित है ये आपको बताना है। कौन सही सुमेलित है? अनुरक्ति विरक्ति। अनुरक्ति का विलोम शब्द क्या होता है? विरक्ति होता है, तो बिल्कुल सही है, तो ए ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन एक शब्दालंकार नहीं है? अनुप्रास, श्लेष, यमक या उपमा? बताइए क्या आंसर होगा? उपमा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से शब्द की वर्तनी शुद्ध है? शुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है, सो समझकर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। हितैषी, हितैषी ऐसे लिखा जाता है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। गाइस अगला क्वेश्चन, चिराग तले अंधेरा कहावत का सही अर्थ क्या है? अपनी बुराई नहीं दिखना, परिश्रम से भागना, उच्च और साधारण की तुलना, अधिक लाभ होना। चिराग तले अंधेरा, इसका मुहावरा क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो चिराग तले अंधेरा, इसका अर्थ होता है अपनी बुराई नहीं दिखना। ऑप्शन नंबर ए जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। मूर्ख धनवान किस लोककृति को चरितार्थ करता है? आंख का अंधा नाम नयन सुख, बी है आंख का अंधा गांठ का पूरा, सी है आगे नात ना पीछे पघा, डी है नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। मूर्ख धनवान किस लोककृति को चरितार्थ करता है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो ये करता है आंख का अंधा गांठ का पूरा। ऑप्शन नंबर वी जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन क्या है कि सबका अपनी अपनी मर्जी से काम करना किस लोकोक्ति का अर्थ है? अपनी ढपली अपनी राग, आप डूबे तो स, तो जग डूबा, सी खग जाने खग की ही भाषा, डी है अकल बड़ी या भैंस। बताइए क्या आंसर होगा? सबका अपनी अपनी मर्जी से काम करना किस मुहावरे का अर्थ है? मुहावरा दिया हो, लोकोक्ति दिया हो या अर्थ दिया हो, तो आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये सभी एक ही चीज होती हैं। अपनी ढपली अपना अपनी राग, अपनी ढपली अपना राग, ये होना चाहिए, बस ये गलत दिया है, अपनी ढपली अपना राग होता है वैसे इसमें, तो ए ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। निर्देश प्रश्न संख्या चौरानवे से पचानवे, निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य के नीचे चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें कोई एक विकल्प उक्त वाक्य का शुद्ध रूप है, उसका चयन करना है आप लोगों को। मैंने रोटी खाया, इसका शुद्ध शब्द क्या होता है? मैंने रोटी खाया, मैंने रोटी खाया, ये तो गलत हो जाएगा। मैंने रोटी खाई, यही होगा ना, मैंने रोटी खाई, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा। वहां भारी भरकम भीड़ जमा थी, वहां भारी भरकम भीड़ जमा थी, इसका शुद्ध वाक्य क्या होगा? वहां भारी भीड़ जमा थी, ना कि भरकम, तो ए ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहां पर देखिए आपको शुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है। आजीविका, आजीविका की शुद्ध वर्तनी क्या होगी ये आपको बताना है। आजीविका कैसे लिखा जाता है? आजीविका लिखने का जो तरीका है ना वो ये रहा, आजीविका ऐसे लिखा जाता है, तो डी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है गाइस, इनमें से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? तो यहां पर देखिए आपको अशुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है, तो अशुद्ध वर्तनी आपकी क्या होगी? मनोकामना, ये आपकी अशुद्ध वर्तनी हो जाएगी, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, देवनागरी किस भाषा की लिपि नहीं है? हिंदी, नेपाली, मराठी या उर्दू? देवनागरी किस भाषा की लिपि नहीं है ये आपको बताना है। तो देवनागरी जो है ना ये उर्दू भाषा की लिपि नहीं है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि संबल में कौन सी ध्वनि है? संबल में कौन सी ध्वनि होगी? संबल में हो जाएगी संस्कृत ध्वनि, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्न में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? यहां पर आपको देखिए शुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है। तो मूत्राशय, मूत्राशय कैसे लिखा जाएगा? मूत्राशय की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? मूत्र, मूत्राशय, मूत्राशय की शुद्ध वर्तनी ये हो जाएगी, तो ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आज की इस क्लास में हम लोगों ने PTET 2024 की परीक्षा के लिए जनरल हिंदी के कुल 50 क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं।
फिफ्टी में आपको फोर्टी फाइव क्वेश्चंस के सही जवाब बताने, तो फिफ्टी में आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के सही जवाब बताए हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ तीन दिन शेष हैं। अच्छे से तैयारी कीजिए और अच्छे से पेपर दीजिए। हमारी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ में हैं। आगे आने वाले दिनों में बीएसटीसी का भी एग्जाम लगा हुआ है, बहुत ही जल्द आप लोगों की हिंदी की क्लासें मैं स्टार्ट करने वाला हूँ बीएसटीसी की। तो जिन जो लोग बच्चे हैं, जो लोग बीएसटीसी की तैयारी कर रहे हैं या पीटीटी की तैयारी कर रहे हैं, पीटीटी का एग्जाम आप लोगों का तीन दिन के बाद होने वाला है और बीएसटीसी का एग्जाम इसी महीने लगा हुआ है तीस जून को। तो तीस जून को बीएसटीसी का भी एग्जाम लगा हुआ है और नौ जून को पीटीटी का एग्जाम लगा हुआ है। तो पीटीटी की क्लास आप लोगों के नौ तारीख के बाद स्टार्ट मैं कर दूंगा। तो जो भी बीएसटीसी वाले बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया बीएसटीसी वाले बच्चों ने, तो तुरंत चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आप लोग। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और चैनल पर नए हैं जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।